Good evening, good evening all of you. Good night sir. चलिए देखिए, आज हम लोग इस क्लास में जो है LOGRITHMS से स्टार्ट करने वाले हैं, जिसे हिंदी में लघुगणक कहा जाता है। लॉग, लॉग के बारे में आज हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहला चीज, जैसे टेबल, टेबल देखने में परेशानी होती है। मैंने आप लोग को बोला था कि लॉग वन से लेकर के लॉग टेन तक का वैल्यू जो है सब लोग को याद होना चाहिए। तो लॉग वन से लेकर के लॉग टेन तक का वैल्यू आप सभी जो है याद कर चुके होंगे, नहीं भी याद किए होंगे तो यहाँ से हम लोग वैल्यू कैसे आप निकाल सकते हैं टेबल को देख करके, वो चीज हम लोग सीखेंगे कि टेबल को कैसे देखा जाता है। चूंकि इस मॉडर्न एज में बहुत सारे ऐप भी आ गए हैं, लॉग कैलकुलेटर जिसे बोलते हैं, तो लॉग कैलकुलेटर से जो है आप वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते हैं आसानी से। जैसे कुछ लिंक जो है ग्रुप में शेयर भी हुआ है, लेकिन फिर भी जो है ये नॉलेज रखना जरूरी है कि लॉग का टेबल हम कैसे देखते हैं। ये सबके माइंड में जो है ये बना रहता है कि भाई जो हमारे बुक के पीछे में लॉग का टेबल दिया हुआ रहता है, ये सब लॉग और एंटी लॉग का टेबल, इस टेबल को देख करके वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो इस मेथड के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। हाँ चलिए, और दूसरा चीज कि आप लोग जो है किसी के नाम को टैग करके जो है मैसेज मत कीजिए। सुमन तिवारी, आपको मैंने पहले भी हिदायत दे दिया है, अगर आप अपनी आदत में नहीं सुधार कीजिएगा तो आपको हर जगह से रिमूव कर दिया जाएगा, ठीक है। कमेंट से ज्यादा जो है आप लोग किसी चीज को सीखने पर ध्यान दीजिए। चलिए आ जाइए। <clears throat> यहां पर देखिए, जो टेबल दिया रहता है लॉग का, उसमें सबसे पहले यहां पर एन का वैल्यू आपका दिया हुआ रहेगा, एन का वैल्यू दिया हुआ रहता है, और एन का वैल्यू जो है आपका स्टार्टिंग रहता है टेन से, और टेन से लेकर के नाइन्टी नाइन तक रहता है। टेन से लेकर के कहां तक रहता है, नाइन्टी नाइन तक रहता है। टेन से आपका स्टार्ट होगा, और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि zero one two three four five, ये जो देख रहे हैं ये आगे भी चलते जाता है, डॉट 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 कहां तक, नाइन तक जाता है। ये जो है आपको टोटल जो है नाइन तक मिलेगा, ठीक है। लेकिन स्पेस कम होने के कारण मैंने इसको फाइव तक ही बनाया है। यहां पर मैं आपको टेबल बना करके और उसके बाद बताऊंगा ताकि आपका जो भी चीज है टेबल देखने का वो क्लियर हो जाए। दूसरा चीज, इसके बाद ये नाइन तक जब ये डिफरेंस समाप्त हो जाएगा, इसके बाद आप देखिएगा तो यहां पर जो है तीन कॉल्यूम बना रहता है, one two three four five six seven eight nine. तो तीनों में जो है, तीनों में आपका जो है तीन तीन डिजिट का वैल्यू दिया रहता है, one two three four five six seven eight nine. इसको हम लोग कहते हैं मीन डिफरेंस, इसको कहा जाता है बउआ मीन डिफरेंस, ठीक है। अब आप यहां पर हिंदी जानने का प्रयास नहीं कीजिएगा, जो भी हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट होंगे वो यहां पर हिंदी जानने का प्रयास नहीं करेंगे बउआ। इसको आप भी क्या बोलिएगा, मीन डिफरेंस, चाहे हिंदी मीडियम के हो या इंग्लिश मीडियम को, आप सबको मीन डिफरेंस ही इसको बोलना है, ठीक है। आ जाइए, यह जो वैल्यू रहता है एन के वैल्यू के बाद जो यहां पर जो डी आर रहता है zero one two three four five six seven eight nine, इसको हम लोग डिफरेंस बोलते हैं। इसको बाबा डिफरेंस कहा जाता है, इसको डिफरेंस कहा जाता है, इसको डिफरेंस हम लोग कहते हैं। आ जाइए, यहां पर एन का वैल्यू आपका टेन से स्टार्टिंग होता है। और देखिए मैं यहां पर जो है कुछ वैल्यू जो है आपको लिख करके दिखाऊंगा सामने जो है, चूंकि लॉकडाउन का माहौल है तो आपके पास बुक नहीं होगा बउआ, लेकिन आप चूंकि जो है Android set Windows set use कर रहे हैं, नेट का जो है जमाना है, तो आप जो है Log-Table डाउनलोड भी कर सकते हैं, सर्च करके Log-Table को डाउनलोड भी कर सकते हैं, उसका पीडीएफ फाइल वगैरह, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो ये टेन हो गया, एन का वैल्यू टेन हो गया। हम्म, हेलो, क्लास ले रहे हैं जी। हम्म, चलिए देखिए बउआ, तो ये n का वैल्यू हो गया और n के बाद जो है यहाँ पर जीरो का वैल्यू दिया रहेगा। सबका मीनिंग हम लोग समझेंगे, ठीक है। जो भी जीरो हो, वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, सिक्स हो, सेवन हो, एट हो, नाइन हो, जो भी डिफरेंस का वैल्यू दिया रहेगा वो आपका फोर डिजिट में रहेगा। डिफरेंस का वैल्यू जो है वो फोर डिजिट में रहेगा। कितना डिजिट में? फोर डिजिट में। माइंड में सेट कर गया ना, फोर डिजिट में ये वैल्यू रहता है। कौन? ये डिफरेंस वाला। और डिफरेंस वाला कहां से कहां तक रहेगा? तो जीरो से नाइन तक होता है। और मीन डिफरेंस कहां से कहां तक रहता है? तो मीन डिफरेंस वन से लेकर के नाइन तक रहता है। मीन डिफरेंस वन से लेकर नाइन तक रहता है, ठीक है। अब आ जाइए वन, वन का जो वैल्यू हो है होता है वो टेन के सामने वह जीरो जीरो फोर थ्री होता है, ठीक है। टू का जो है जीरो जीरो एट सिक्स होता है। थ्री का जो है जीरो वन टू एट होता है। और यह वैल्यू आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, ये वैल्यू आपको याद रखने की कभी जरूरत नहीं है। जब भी लॉग से रिलेटेड आपको कोई भी न्यूमेरिकल्स किसी भी एग्जाम में, चाहे वह बोर्ड एग्जाम हो या कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, किसी एग्जाम में अगर लॉग से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स देता है बनाने के लिए, तो वह जो है लॉग में यूज होने वाले फॉर्मूले पर बेस करके देता है, ठीक है। या फिर जिसका वैल्यू जो है आप आसानी से वन से लेकर के लॉग वन से लेकर के टेन तक में जो याद करते हैं उस पर जो है आप उसको पुट करके आप उसका वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं लॉग का फॉर्मूला वगैरह लगा करके, उस पर बेसिस देगा, ठीक है। और नहीं तो जैसे कभी-कभी सीबीएसई बोर्ड के 12th board exam में लॉग से रिलेटेड क्वेश्चन दे देता है जिसमें वो फॉर्मूले पर नहीं टूट पाता है, तो उस कंडीशन में लॉग का टेबल मिलता है, ठीक है। एग्जाम में लॉग का टेबल मिलता है सीबीएसई बोर्ड में, तो ध्यान दीजिए आप लोग। तो यह वैल्यू जो भी मैं लिखूंगा यहां पर, यह याद करने के लिए नहीं, आपको समझने के लिए, नॉलेज के लिए। सपोज that कोई आपका जो है छोटा भाई आपसे पूछ दे कि भैया Log-Table जो पीछे दिया रहता है इसका क्या यूज है, कैसे हम लोग देखते हैं, तो इसके लिए जो है मैं आप सभी लोग को सिखा रहा हूं, ठीक है। आइए देखिए, फोर, यहां पर जो भी डिफरेंस का वैल्यू होगा फोर डिजिट का होगा। फोर में जो है जीरो वन सेवन जीरो होता है, फाइव में ज़ीरो टू वन टू, ठीक है। अब यह देखिए मीन डिफरेंस का जो भी वैल्यू होगा या तो वन डिजिट का वैल्यू होगा या टू डिजिट का वैल्यू होगा। डिफरेंस का जो वैल्यू होता है ये फोर डिजिट का वैल्यू होता है। अब मीन डिफरेंस का जो भी वैल्यू होगा या तो वन डिजिट या कितना डिजिट, टू डिजिट, ठीक है। या तो वन डिजिट का वैल्यू होगा या टू डिजिट का वैल्यू होगा। यूज करना सीखेंगे, अभी जस्ट कुछ देर वेट कीजिए बउआ। फाइव नाइन थर्टीन, अगर किसी के सामने जो है Log-Table है बउआ, बुक है, तो वो अपने सामने जो है बुक का Log-Table निकाल करके बैठ जाएंगे और वेट कीजिए। और यहां पर कितना होगा बउआ, फोर एट ट्वेल्व। अब देखिए चूंकि वन के सामने दो वैल्यू दिया है, फाइव भी दिया है, फोर भी दिया है, टू के सामने दो वैल्यू दिया है, नाइन भी दिया है, एट भी दिया है, थ्री के सामने भी दो वैल्यू दिया है, तो दो वैल्यू दिया रहता है, तो आपके मन पर है, आप जो है फाइव भी यूज कर सकते हो, फोर भी यूज कर सकते हो, नाइन भी यूज, टू के सामने नाइन भी यूज कर सकते हो, एट भी यूज कर सकते हो, थ्री के सामने थर्टीन भी यूज कर सकते हो, ट्वेल्व भी यूज कर सकते हो, ठीक है। आप फ्री हो, दोनों में से जो वैल्यू आपको पसंद है उस वैल्यू को आप यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम? हाँ ठीक है, बुक नहीं है तो डाउनलोड कर लीजिए। सर क्या जरूरी है? जरूरी क्या है वो चीज आप देखिए ना, मैं बता रहा हूं, आप वेट कीजिए ना, आपके क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा। अब आ जाइए बउआ, उसी प्रकार फोर फाइव सिक्स के सामने भी आपका वैल्यू दिया रहेगा, seventeen, twenty one, twenty six, sixteen, twenty, twenty four, thirty, thirty four, thirty eight, twenty eight, thirty two, thirty six, ठीक है, सेम कंडीशन है। इसी प्रकार जो है आपका प्रत्येक एन के वैल्यू के सामने आपका डिफरेंस का भी वैल्यू मिलेगा और मीन डिफरेंस का भी वैल्यू मिलेगा, ठीक है। प्रत्येक एन के वैल्यू के सामने, अब जैसे एन का वैल्यू टेन के बाद क्या होगा, इलेवन, तो देखिए बउआ इलेवन के सामने जो है यहां पर जीरो के सामने होगा zero four one four, one के सामने होगा zero four five three, two के सामने होगा zero four nine two, three के सामने होगा जीरो फाइव थ्री वन और फोर के सामने होगा यहां पर देख लीजिए फोर के सामने होगा zero five six nine, five के सामने जीरो सिक्स जीरो सेवन, ठीक है। इसी प्रकार जो है मीन डिफरेंस का भी आपको वैल्यू रहेगा, ठीक है। अब आ जाइए ten eleven dot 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 dot, इसी प्रकार ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन ये सब आते जाएगा, ठीक है ना। आ जाइए बउआ, हम पहुंच जाते हैं ट्वेंटी पर, ट्वेंटी पर पहुंच जाते हैं, ठीक है ना। आ जाइए, गौर कीजिए, ट्वेंटी पर पहुंच गए बउआ। यहां पर देखिए ट्वेंटी के सामने जीरो के सामने वैल्यू है three zero one zero, three zero one zero. One के सामने वैल्यू है three zero three two, two के सामने वैल्यू है थ्री जीरो फाइव फोर, ठीक है। थ्री के सामने है three zero seven five, four के सामने है थ्री जीरो नाइन सिक्स, यहां पर है three one one eight five. उसके बाद मीन डिफरेंस में दिया हुआ है, मीन डिफरेंस में वन के सामने टू फोर सिक्स, देखिए बउआ वन के सामने है टू, टू के सामने फोर और थ्री के सामने सिक्स, ठीक है। अब फोर के सामने eight eleven thirteen, eight eleven thirteen, fifteen seventeen nineteen, इस प्रकार से वैल्यू जो है आपका दिया हुआ रहेगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, गौर कीजिए, यहां से भी आप कुछ जो है सीख सकते हैं, लेकिन एक और हमको आगे बढ़ाने दीजिए, थर्टी डॉट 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 थर्टी, उसके बीच में भी है ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू और सबके सामने इसी प्रकार का वैल्यू आपको मिलेगा। यहां पर आपको मिलेगा four seven seven one, four seven eight six, ठीक है, four eight double zero, four eight one four, four eight two nine, ठीक है, फाइव, फाइव के सामने मिलेगा फोर एट फोर थ्री और मीन डिफरेंस में आ जाइए आप। इसी प्रकार जो है नाइन तक मिलेगा, यहाँ पर फाइव तक ही हम लोग बनाए हैं वॉल्यूम, तो फाइव का कहीं वॉल्यूम रख, वैल्यू जो है हम लोग रख रहे हैं। अब मीन डिफरेंस में आपको वन से लेकर के नाइन तक है, थर्टी के सामने One three four six seven nine, one three four six seven nine. इधर भी कुछ है, छोड़ देना है, उतना से मतलब नहीं रखना है। आ जाइए, इतना का यूज देखिए, इतना का यूज क्या है। पहले इतना का यूज देख लीजिए आप लोग। अभी मैं आपको जो है लॉग पर दूंगा और उसके आधार पर आपको बनाना होगा, ध्यान दीजिए। जैसे आपको क्वेश्चन मिलेगा कि बउआ लॉग वन का वैल्यू बताइए, ध्यान दीजिएगा, find value of, find value of log one, log one, ठीक है, log two, log three, log four. अब आ जाइए, गौर कीजिएगा, लॉग वन का वैल्यू अगर निकालना होगा तो n का वैल्यू कितना देखेंगे, ध्यान दीजिए, इसको पकड़ना होगा। अगर लॉग वन दिया हुआ है तो लॉग वन को n में कैसे बदलेंगे और n के मान को लॉग में कैसे कन्वर्ट करेंगे। n का मान अगर 11 है तो लॉग, लॉग का मान कितना होता है, n का मान अगर 20 है तो लॉग का मान कितना होता है, इसको समझना है, इसको जो है इसको पकड़ना है बउआ, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिए, तो देखिए लॉग वन है, लॉग वन को n में कन्वर्ट करना है तो लॉग वन बराबर हो जाएगा n का मान कितना, तो ध्यान दीजिएगा n का मान 10। लॉग टू है तो यहां पर n का वैल्यू कितना 20। लॉग थ्री है तो n का वैल्यू हो जाएगा 30। लॉग फोर है तो n का वैल्यू हो जाएगा 40। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अगर मान लीजिए यह चीज तो समझ गए, लॉग वन है तो n का वैल्यू कितना देखना है 10।
लॉग टू है तो n का वैल्यू कितना? ट्वेंटी। अभी मैं आपको यह नहीं बता रहा हूं कि ट्वेंटी के सामने जीरो देखेंगे, कि ट्वेंटी के सामने वन देखेंगे, कि ट्वेंटी के सामने टू देखेंगे, कि थ्री देखेंगे, कि फोर देखेंगे, कि फाइव देखेंगे, कौन सा वैल्यू देखेंगे। अभी हम लोग वहां पर नहीं है, अभी तो हम लोग देख रहे हैं कि n का वैल्यू कौन सा देखेंगे। तो लॉग वन है तो लॉग वन का मतलब n का वैल्यू कितना? टेन। अब ध्यान दीजिए, अगर बउआ गौर कीजिए यहां पर, अगर n का वैल्यू इलेवन दे देगा तब इसको लॉग में कितना हम लोग समझेंगे। अगर n का वैल्यू इलेवन दे देगा तब इसको लॉग में कन्वर्ट करके हम लोग कितना लिखेंगे, अब समझे? ध्यान दीजिएगा, n का वैल्यू अगर इलेवन दे देगा तो लॉग में हम लोग इसको कितना लिखेंगे बउआ, तो लॉग में लिखेंगे हम लोग वन पॉइंट वन। ठीक है, अब कॉन्सेप्ट अभी तुरंत बताएंगे, आपके अप, खुद अपने दिमाग से कॉन्सेप्ट आ जाएगा, ठीक है ना। एक दो एग्जांपल देखिए, अपने से आप कॉन्सेप्ट बता दीजिएगा कितना होगा, ठीक है। ध्यान दीजिए, अगर n का वैल्यू, अगर n का वैल्यू अगर हम लोग सौ दे दे बउआ, अगर कोई कहता है कि n का वैल्यू सौ है तो लॉग में उसका वैल्यू कितना होगा, लॉग में तुम कितना लिखोगे, तो बताओ। n का वैल्यू सौ है तो अब देखिए हम कैसे लिख रहे हैं बउआ, हम इसको लिखेंगे लॉग टेन पॉइंट जीरो। ध्यान दीजिएगा, आपके माइंड में अपने से कॉन्सेप्ट आ जाएगा बउआ, अपने से क्लियर कॉन्सेप्ट हो जाएगा, अपने से सेट कर लीजिएगा कि डेसिमल अगर n का वैल्यू दिया रहता है तो डेसिमल को कहां पुट करना है कि वह लॉग में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ध्यान दीजिए आप लोग, अभी तो दो एग्जांपल दिए हैं। अब आ जाइए, अगर जो है n का वैल्यू बउआ नाइन फाइव सिक्स दिया रहे, अगर n का वैल्यू, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा अभी जो है यहां तक आप लोग को नहीं पहुंचा है, 99 तक एंड हो जाता है टेबल, तो उसको भी कन्वर्ट करने का तरीका बताएंगे। अगर n का वैल्यू जो है आपको 99 दे दे, तब जो है लॉग का वैल्यू कितना होगा, तब लॉग में इसको लिखेंगे लॉग 9.9। तब इसको लॉग में कितना हम लोग लिखेंगे, लॉग 9.9। चलिए ठीक है, बहुत अच्छा। अब आ जाइए बउआ, अगर n का वैल्यू, अगर n का वैल्यू बउआ अब थोड़ा सा हम बढ़ाते हैं 156 दे दे, ध्यान दीजिएगा, हाँ n का वैल्यू जो है 156 दे देगा, तब जो है बताइए लॉग का वैल्यू हम लोग कितना रखेंगे। हाँ 9.9, 9.9 सब लोग का आंसर सही है। तो 156 दे देगा तो कितना लिखेंगे बउआ, लॉग 15.6, लॉग 15.6।
टेन से भाग देना, टेन से भाग देना सीख गया।
हाँ तो अब ध्यान दीजिएगा, नीचे नहीं दिखाई दे रहा है। अब देखिए गौर कीजिए, अब जैसे यहां पर हम लोग को निकालना है बउआ कि n का वैल्यू 10 है, तो n का वैल्यू 10 है तो हम लोग इसको कितना कन्वर्ट किए हैं, लॉग 1 लिखे हैं। तो यहां पर डेसिमल को हम लोग यहां पर बउआ डेसिमल को हम लोग बैठा देंगे तो कितना हो जाएगा, लॉग 1.0। देखिए इस डेसिमल का बहुत कमाल है बउआ, कितना हो जाएगा जी, लॉग 1.0। लॉग n का वैल्यू 20 है तो आप इसको कितना लिख सकते हैं, लॉग 2.0। n का वैल्यू 30 है तो आप कितना लिख सकते हैं जी, लॉग 3.0। n का वैल्यू 40 है तब आप इसको कितना लिख सकते हैं, 4.0। अब देखिए, अब आपका यहां पर क्लियर हो गया, डेसिमल के बाद जो डिजिट आएगा, डेसिमल के बाद जो डिजिट आएगा, चाहे वह जीरो हो, वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, सिक्स हो, सेवन हो, एट हो, नाइन हो, कहां तक आ सकता है, नाइन तक। तो डेसिमल के बाद जो वैल्यू होता है उसी को जो है डिफरेंस कहते हैं बउआ। डेसिमल के जस्ट बाद, डेसिमल के जस्ट बाद, अब ये नहीं कि एक डिजिट, दो डिजिट, तीन डिजिट, ये नहीं, डेसिमल के जस्ट बाद जो डिजिट आएगा वह उसका वैल्यू किसमें देखना है, डिफरेंस में देखना है। डेसिमल के जस्ट बाद जो वैल्यू आएगा उसका जो है वैल्यू किसमें देखना है, डिफरेंस में। तो यहां पर देखिए दो कॉन्सेप्ट समझना है। अगर मान लीजिए लॉग वन दिया हुआ है तो लॉग वन दिया है तो आपको उसको n के वैल्यू में कन्वर्ट करना होगा। तो आप लॉग वन को n का वैल्यू में कितना समझोगे, तो टेन समझोगे। कितना समझोगे, टेन समझना है उसको, टेन समझना है बाबा, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिए, तो n का वैल्यू आपका कितना आ गया, टेन। n का वैल्यू कितना आ गया, टेन। और टेन के सामने देखिए डेसिमल दे देने से क्लियर हो गया कि टेन के सामने क्या देखेंगे, जीरो। टेन के सामने क्या देखेंगे, जीरो।
टेन के सामने लॉग वन दिया है, लॉग वन का मतलब लॉग वन पॉइंट जीरो, उसको लिख सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लॉग वन को लॉग वन पॉइंट जीरो लिख सकते हैं। यहां से एन का वैल्यू आपका टेन आ गया बउआ, तो एन का वैल्यू देखेंगे टेन में, आप पॉइंट के बाद क्या आ रहा है जीरो, तो टेन के सामने क्या दिखेंगे जीरो। तो बताइए लॉग वन का वैल्यू क्या आ गया जीरो, लॉग वन का वैल्यू क्या आ गया जी जीरो। चलिए ध्यान दीजिएगा आप लोग, एन का वैल्यू टेन, तो टेन के सामने इन फ्रंट ऑफ टेन कितना देखेंगे, टेन के सामने जीरो का वैल्यू, टेन के सामने जीरो का वैल्यू कितना है जीरो, जीरो। तो लॉग वन का वैल्यू आ जाता है आपका जीरो, ठीक है। यही रीजन है कि लॉग वन का वैल्यू आ जाता है जीरो। अब ध्यान दीजिएगा, लॉग टू, लॉग टू आ गया तो टू पॉइंट जीरो लिख सकते हैं ना, तो टू पॉइंट जीरो लिख सकते हैं, तो एन का वैल्यू कितना है ट्वेंटी, टू पॉइंट जीरो तो एन का वैल्यू बउआ ट्वेंटी। अब ट्वेंटी के सामने कितना देखेंगे, तो पॉइंट के बाद क्या आया है जीरो, तो ट्वेंटी के सामने जीरो देखेंगे, ट्वेंटी के सामने जीरो का वैल्यू कितना, ट्वेंटी के सामने जीरो का वैल्यू कितना थ्री जीरो वन जीरो, ए बउआ थ्री जीरो वन जीरो, ठीक है। अब मामला फंस गया थ्री जीरो वन जीरो, लेकिन आप कहिएगा कि सर हम लोग तो पढ़े हैं कि point three zero one zero होता है, सही पढ़े हैं। अब देखिए होता क्या है कि ट्वेंटी के सामने जीरो का जो वैल्यू होता है उस वैल्यू को लिख दिया जाता है। अब वैल्यू लिखने के बाद उसके आगे जो है डेसिमल हम लोग बैठा देते हैं। क्या बैठा देते हैं बउआ, डेसिमल बैठा देते हैं। तो इसका वैल्यू कितना आ गया, जितना जो भी वैल्यू आएगा, वैल्यू जो है जितना भी वैल्यू आएगा, वैल्यू के सबसे आगे, सबसे आगे जो है डेसिमल अपने मन से बैठा देना है, अपने मन से बैठा देना है डेसिमल। तो कितना आ गया zero point three zero one zero. कोई प्रॉब्लम? अब आ जाइए, अब बताइए तो एन का वैल्यू बउआ थर्टी है जी, एन का वैल्यू थर्टी है, तो थर्टी को आप क्या लिख सकते हो? जैसे मैं अब नीचे वाला मिटा दे रहा हूं दोनों, बताओ एन का वैल्यू जब थर्टी है तो थर्टी को तुम क्या लिखोगे जी? पीछे से वन डिजिट के बाद डेसिमल बैठाओगे, पीछे से वन डिजिट के बाद डेसिमल बैठाओगे बउआ, तो बताओ क्या हो जाएगा जी? वन, पीछे से डेसिमल कहां बैठाना है? लॉग में। जब एन के वैल्यू को लॉग में कन्वर्ट करना है तो डेसिमल कहां बैठाना है? तो पीछे से वन डिजिट के बाद, किधर से? पीछे से वन डिजिट के बाद, आगे से ना, पीछे से वन डिजिट के बाद, यानी टेन से डिवाइड कर देना है। किससे डिवाइड कर देना है? टेन से डिवाइड कर देना है। हाँ ठीक है, आ जाइए। तो एन का वैल्यू थर्टी है, बहुत लोग का जवाब आ गया है, लॉग का वैल्यू सही है। हाँ <clears throat> लेकिन मैं जितना पूछूं उतना ही बताइए। अभी एन का वैल्यू थर्टी है तो आप पहले आपको बताना है लॉग में इसका वैल्यू कितना होगा, तो लॉग 3.0 लिख देंगे, बिल्कुल सही। अब आ जाइए, अब अब जैसे ही हमने इसको लॉग में कन्वर्ट कर दिया, जैसे ही आप डेसिमल में बहुआ डेसिमल में जैसे ही उसको कन्वर्ट कर दोगे आपका आंसर बन गया। आ जाइए, 3.0 है, इसका मतलब एन का मान देखना होगा तो डेसिमल हटा देना है, एन का मान देखना होगा तो इस डेसिमल को समझ जाना है कि डेसिमल है ये नहीं है। आपसे कोई पूछ देगा कि लॉग 3.0 है तो एन का वैल्यू बताओ, तो आप जो है इस डेसिमल को भूल जाओ, कुछ भी कितना भी बड़ा डिजिट रहेगा, अगर आपसे एन कोई पूछ देता है तो आप इस डेसिमल को भूल जाओ और डायरेक्ट यहां पर जो है डेसिमल को अनदेखा करके आप मान बता दो लॉग एन का मान कितना, 30। अब अगर आपको जो है कोई कहता है कि एन का मान जब 30 है तो लॉग में बताओ, तब क्या कर देना है इसको, तब हुआ पीछे से एक अंक के बाद, पीछे से एक अंक के बाद डेसिमल बैठा देना है, पीछे से एक अंक के बाद डेसिमल बैठा देना है, ठीक है, दोनों क्लियर है। अब आ जाइए, अब जो है अब बउआ चूंकि यह चीज तो आप इस इसे जो है लॉग में आपने कन्वर्ट कर दिया, अब आपको देखना क्या है, तो आप तीन के सामने जीरो नहीं देखिएगा, क्या देखिएगा, तो एन का मान, तो एन का मान कितना, दशमलव जो है दशमलव को अनदेखा कर देना है, एन का मान कितना तीस, आ तीस के सामने क्या जीरो, पॉइंट के बाद देखेंगे कि क्या है, तो पॉइंट के बाद क्या है जीरो, तो तीस के सामने जीरो का मान कितना, तो आ जाइए तीस के सामने जीरो का मान है फोर सेवन सेवन वन, ठीक है। आ, अपने से क्या कर देना है, तो अपने से यहां पर डेसिमल बैठा देना है, अपने से डेसिमल बैठा देना है बउआ, ठीक है, ये मान निकल गया। अब जो है आपको थोड़ा सा मैं आगे की तरफ बढ़ाता हूं बउआ, ध्यान दीजिएगा।
इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार जो है आप अपने Log-Table को डाउनलोड कर लीजिएगा मोबाइल में, या फिर हम जो है डाल देंगे ग्रुप में, ठीक है। अब बउआ कहां तक, तो लॉग फोर, फोर का मतलब फोर पॉइंट जीरो और एन का मान कितना जी, फोर्टी, ठीक है। उसी प्रकार लॉग फाइव, फाइव का मतलब एन का मान कितना, फिफ्टी। उसी प्रकार बउआ लॉग सिक्स, सिक्स का मतलब सिक्स पॉइंट जीरो और एन का मतलब कितना, एन का मान सिक्सटी, और सिक्सटी के सामने क्या देखोगे, जीरो। पॉइंट के बाद जो होता है वो देखते हैं जीरो। उसके बाद पॉइंट के बाद दो डिजिट, तीन डिजिट। अब हम लोग स्टेप बढ़ाएंगे बउआ, अब आएंगे कि पॉइंट के बाद जब दो गो डिजिट रहेगा तब क्या करेंगे, तीन गो डिजिट रहेगा तब क्या करेंगे, आएगा, ध्यान दीजिएगा। अब वहां पर अब मैथमेटिकल टूल्स का हम लोग यूज करेंगे, बस यहीं तक यूज है। और आपको टेबल भी देगा तो आप मैथमेटिकल टूल्स आपको अपने से क्रिएट करना है, इस पर सेट करना पड़ता है। एन का वैल्यू सिक्सटी, सिक्सटी के सामने जीरो देख लेना है। लॉग सेवन तो सेवेंटी के सामने जीरो, सेवेंटी के सामने क्या जी, जीरो। लॉग एट रहेगा तो एटी के सामने, एटी के सामने जीरो। लॉग नाइन तो एन का वैल्यू नाइनटी, नाइनटी के सामने जीरो। और लॉग बउआ टेन रहेगा तो टेन का मतलब टेन पॉइंट जीरो और एन का मान कितना, हंड्रेड। और हंड्रेड के सामने जीरो का वैल्यू पता होगा आप लोग को, जीरो का मान होता है वन, तो याद रखिएगा। लॉग टेन का वैल्यू वन, लॉग वन का वैल्यू जीरो, लॉग वन का वैल्यू जीरो, लॉग टेन का वैल्यू वन, ठीक है, याद रखना। ये दो गो याद हो गया आप लोग को, लॉग वन का वैल्यू जीरो और लॉग टेन का वैल्यू वन हो गया। अब ध्यान दीजिए, अब जो है जैसे डेसिमल के बाद दो गो डिजिट दे देगा, तीन गो डिजिट दे देगा, तो उसका हम लोग कैसे वैल्यू निकालेंगे। अब थोड़ा सा जो है हम लोग स्टैंडर्ड बढ़ाते हैं। यहां तक क्लियर है सब लोग का? हाँ, खेलो खेलो पबजी खेलो, रॉक्स गेमिंग, चलो ठीक। <clears throat> ध्यान दीजिए बउआ, अगर किसी को कमेंट से परेशानी होती है तो आप अपने पर उसको ब्लॉक कर सकते हैं, आप अपने आईडी पर उस व्यक्ति को ब्लॉक कर सकते हैं, ठीक है, या आप अपना कमेंट ऑफ कर सकते हैं। और जब आपको कुछ मैसेज करना हो तो उसको ऑन करके फिर आप मैसेज करके फिर उसको हटा दीजिए, आपके स्क्रीन पर नहीं दिखेगा, ठीक है ना। ये सब कुछ ऐसे अवांछनीय तत्व होते हैं जो कि कितना भी समझाने के बाद वो समझ नहीं सकते हैं, उनको पढ़ने लिखने से मतलब नहीं होता है। तो आपको खुद अपने से बउआ सतर्क रहना होगा, अपने से कुछ ऐसा उपाय करना होगा कि भाई हमारा पढ़ाई बाधित ना हो। अगर आप पढ़ने के लिए इच्छुक हैं तो बहुत सारा ऑप्शन है, आप अपने आईडी से भी उसको ब्लॉक कर सकते हैं। उसके नाम पर क्लिक कीजिए, रिपोर्ट आएगा, रिपोर्ट में जाके ब्लॉक कर दीजिए, कभी उसका दिखाएगा नहीं। ठीक है, चलिए अब ध्यान दीजिए। अब बउआ मैं आपको बोलूंगा, देखिए क्या बोलूंगा बउआ, ध्यान दीजिए, और यहां पर सारा वैल्यू भी मैं आपको दूंगा। <clears throat> थोड़ा सा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए। Question, find value of following, value निकालना है। लॉग, चूंकि आपने कहां तक देखा, आपका टेबल जो है बउआ, टेबल आपका एन का मान हम कहां तक बताए हैं, तो निन्यानवे तक बताए हैं। एन का मान जब निन्यानवे होगा तब बताओ जी लॉग का मान कितना हो जाएगा। एन का मान जब 99 होगा तो लॉग का वैल्यू कितना होगा, बताते जाओ कितना होगा। हाँ ठीक है, जो लोग फालतू कमेंट कर रहे हैं, अगर आप लोग को परेशानी है बउआ तो आप उसको ब्लॉक कर सकते हैं, हम बताए ही हैं। चूंकि अब हम लोग पढ़ाएंगे कि कमेंट जो है बार बार चेक करते रहेंगे। कमेंट हम लोग देखते हैं आंसर, देखिए जैसे अभी आंसर दिखाई दिया 9.9, तो इस पर हम लोग का जो है तुरंत आंख जाता है, लेकिन वो सब कमेंट पर नहीं जाता है जो लंबा लंबा लिखा रहता है, ठीक है ना। तो चलिए, हाँ देखिए ये सब जो है ये सब पढ़ने वाला ना छात्र है जी, और नहीं पढ़ने वाले को आप लोग पहचान सकते हैं तो उसको तुरंत ब्लॉक मारिए। <clears throat> चलिए ध्यान दीजिए आप लोग, तो n का वैल्यू है 99, तो लॉग हो जाएगा आपका 9.9। तब समझ गए ना, पीछे से एक अंक के बाद दशमलव बैठा देना है, पीछे से ए वन डिजिट के बाद आपको डेसिमल पुट कर देना है, ठीक है। चलिए, तो लॉग 9.9 तक ही आपका वैल्यू रहता है। आ हम देखिए ना का देंगे, देखिए का देंगे बउआ, हम देंगे कि निन्यानवे पॉइंट नाइन। अब मामला फंस गया, कुछ मामला फंसा नहीं है बउआ। अगर हमने निन्यानवे पॉइंट नाइन दिया है तो बताइए एन का वैल्यू कितना होगा? एन का वैल्यू कितना बउआ? तो आपको एन का वैल्यू निकालने का तरीका क्या बताएं, बताइए तो। निन्यानवे पॉइंट नाइन हम दिए हैं तो एन का वैल्यू कितना हो जाएगा? जल्दी रिप्लाई दीजिए जी, बिना चैटिंग किए हुए रिप्लाई। नौ सौ निन्यानवे, हाँ बहुत बढ़िया। अरे एन का वैल्यू निकालना है तो डेसिमल को खा जाना है, डेसिमल को देखना ही नहीं, अनदेखा कर देना है। मान के चलना है कि ऐजा जो है कुछ मक्खी बैठ गया है, तो एन का वैल्यू कितना है? नौ सौ निन्यानवे है। अब नौ सौ निन्यानवे जो है एन के माने नहीं रहता, एन के मान निन्यानवे तक लास्ट रहता है, तब तो मामला फंस गया ना। अब कैसे बनाएंगे बउआ? तो कुछ नहीं करना है, देखिए कैसे बनाएंगे जी। हम्म, ध्यान दीजिएगा कैसे बनाएंगे। एन का मान तो नौ सौ निन्यानवे नहीं होता है, तो अब जो है अपने से इसको सेट करना है, किस पर? तो एन के मान पर। ऐसा हम लोग इसको कन्वर्ट करेंगे, इस डाटा को ऐसे हम लोग लिखेंगे कि यह एन के वैल्यू पर सेट कर जाए, ठीक है। तो चलिए आइए देखिए, देखिए कैसे हम लिखते हैं बउआ, थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा। उसके बाद आप लोग जो है बहुत तेज तरार आदमी हैं, तुरंत सीख जाइएगा, ध्यान दीजिएगा बउआ। तो लॉग 99.9 है बउआ, तो अब हम इसको कैसे लिखेंगे तो ध्यान दीजिए। इसको हम लिख देंगे बउआ लॉग 99.9 है ना, तो इसको हमें क्या सेट करना है, तो डेसिमल को एक डिजिट आगे लाएंगे बउआ। डेसिमल को कहां लाएंगे? एक डिजिट आगे लाएंगे। ध्यान दीजिएगा, यह डेसिमल को कहां लाएंगे? एक डिजिट आगे लाएंगे। तो यहां पर कितना हो जाएगा? 9.99, ठीक है, ध्यान दीजिए। अब नाइन पॉइंट डेसिमल को एक डिजिट आगे लाएंगे, किधर? तो लेफ्ट साइड की ओर, ठीक है। तो अब ध्यान दीजिएगा, जब डेसिमल, आप रूल पढ़े होंगे हुआ रूल कि जब डेसिमल जो है वह लेफ्ट साइड जंप करता है, किधर? लेफ्ट साइड। तो लेफ्ट साइड जब जंप करता है तो टेन का पावर, टेन का जो पावर हम लोग चढ़ाते हैं बउआ, मल्टीप्लाई करते हैं जो टेन के पावर से, वह जो है पॉजिटिव होता है कि निगेटिव होता है? तो आप लोग भूल गए होंगे तो बता देते हैं, पॉजिटिव। चूंकि कंफ्यूजन होता है कि जब डेसिमल लेफ्ट साइड जंप करेगा तो पॉजिटिव कि निगेटिव, अक्सर आदमी भूल जाता है। तो आप ध्यान दीजिएगा, रोड पर, रोड पर चलना किस साइड हमारे लाइफ के लिए पॉजिटिव होता है, रोड पर किस साइड हम लोग चलेंगे तो वह हमारे लाइफ के लिए पॉजिटिव होगा।
Left side. Road पर लेफ्ट साइड चलना हमारे लाइफ के लिए पॉजिटिव होता है। तो उसी प्रकार जब डेसिमल लेफ्ट साइड जाएगा तो टेन का पावर पॉजिटिव हम लोग चढ़ाते हैं, और कितना चढ़ाते हैं, जितना डेसिमल बउआ, जितना डेसिमल को लेफ्ट साइड हम लोग उछालते हैं। जैसे यहां पर देखिए, यहां पर डेसिमल को हमें एक डिजिट के बाद सेट करना है, तो हमने इसको एक डिजिट उछाल दिया बउआ। अब जो है यह डेसिमल लेफ्ट साइड आया, कितना डिजिट आया, एक डिजिट उछला, तो एक डिजिट उछाले बउआ, तो यहां पर टेन का पावर कितना, वन। जितना डिजिट उछालेंगे उतना टेन का पावर चढ़ा देंगे। अगर लेफ्ट साइड उछालेंगे तो टेन का पावर पॉजिटिव वन चढ़ाएंगे, और राइट साइड उछालेंगे तो टेन का पावर निगेटिव वन चढ़ाएंगे। ठीक है, चलिए ध्यान दीजिए। तो अब इसी 99.9 को हमने 9.99 में बउआ सेट कर लिया। ए बउआ अब देखो जी, ये वैल्यू इतना हो गया, इसी चीज को हमने इतना लिख दिया 9.99 into ten to the power one. कोई दिक्कत? ये दोनों सेम वैल्यू है। अब गौर कीजिए, अब जो है आप फॉर्मूला जानते हैं जी, फॉर्मूला आप जानते हैं बउआ, ध्यान दीजिएगा, फॉर्मूला आप जानते हैं, क्या जानते हैं? अब देखिए तो हाई हो गया एम, आ ई हो गया बउआ एन, तो log m into n, log m into n बराबर फॉर्मूला क्या हो जाएगा जी, क्या हो जाएगा फॉर्मूला? ध्यान दीजिएगा, यह m into N हो गया, तो, तो बताइए तोड़िए, तो log m into n बराबर फॉर्मूला होता है log m, आ m का वैल्यू कितना 9.99 आ प्लस log n, आ log n का वैल्यू कितना, तो 10 का पावर 1। यानी जब log दोनों में लगा देंगे तो यह मल्टीपल वाला साइन जो है प्लस में बदल जाता है। जब log दोनों में सटेगा तो मल्टीपल जो का मल्टीपल का जो साइन होगा बउआ वह किस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है ना, गुणा प्लस में हो जाता है। यहां पर हम लोग किस फॉर्मूला का यूज किए हैं, तो हम लोग फॉर्मूला यूज किए हैं बउआ, चूंकि log m into n बराबर log m plus log n, ये आप लोग पढ़े होंगे थोड़ा बहुत। Log m into n बराबर log m plus log n, इसी फॉर्मूला पर हम लोग पुट किए हैं।
यहां पर हम फॉर्मूला बता देते हैं। Log m into n equals to log m plus log n, ठीक है। अगर यही डिवीजन में रहेगा, अगर m अपॉन n हो जाएगा, मल्टीप्लीकेशन में रहेगा तो प्लस और डिवीजन में रहेगा तो minus, log m minus log n। अब ध्यान दीजिएगा, log m का पावर, log m का पावर n रहेगा तब क्या हो जाएगा, तो n log m हो जाएगा। पावर जो है आगे मल्टीप्लीकेशन में आ जाता है, n log m हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम? यह सब फॉर्मूला होता है, ठीक है। हम्म, चलिए ध्यान दीजिए। अब बताइए, अब जो है आपके पास आ गया क्या जी, तो 9.99। अब ध्यान दीजिएगा बउआ, n का मान जो आपका निकलेगा तो आगे वाला दो गो डिजिट से, ध्यान दीजिए, डेसिमल हम लोग गायब कर देंगे तो n का मान कितना, 99। डेसिमल गायब कर देंगे तो n का मान कितना, 99। और 99 के सामने क्या देखना है, 9। ए बउआ, अब हम जो है यह बुक उठाए जी, यह बुक उठाए, आ इसमें बउआ n का वैल्यू हमने देखा 99, n का वैल्यू हमने कितना देखा 99, और 99 के सामने जो है डिफरेंस कितना, 9। 99 के सामने डिफरेंस कितना, 9। 99 के सामने आपको डिफरेंस क्या दिखना है बउआ, 9। यहां पर देखिए, मैं यहां पर 99 का वैल्यू पुट कर दे रहा हूं, ठीक है, 99 का वैल्यू बउआ पुट कर दे रहा हूं, 99 का वैल्यू पुट कर दे रहा हूं, और 99 के सामने 9 का वैल्यू पुट करूंगा जी, जीरो नहीं। देखिए क्यों, क्योंकि यहां पर n का वैल्यू यहां से पता चलेगा। अगर बउआ जीरो रहता तो 99 के सामने क्या देखते, जीरो, लेकिन यहां पर क्या है तो 9 है, तो 99 के सामने क्या देखेंगे, 9। कोई दिक्कत? तो 99 के सामने बउआ 9, तो यहां पर देखिए 99 हो गया, यहां पर जीरो के जीरो का वैल्यू रहो, यहां पर डायरेक्ट लिख दे रहे हैं बउआ 9 का जी, 9 का वैल्यू है nine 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 six, triple nine six, ठीक है। ध्यान दीजिए, अगर यही चीज जीरो रहता तो निन्यानवे के सामने जीरो का वैल्यू देखते और जीरो का वैल्यू होता नाइन नाइन फाइव सिक्स, लेकिन यहां पर जीरो नहीं है, क्या है, नौ है। तो यहां पर डेसिमल को हटा दिए, एन का मान निकल गया, एन का मान कितना, निन्यानवे, और निन्यानवे के सामने डिफरेंस कितना, नौ, तो निन्यानवे के सामने डिफरेंस कितना है, नाइन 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 सिक्स। ए बउआ देखिए ना जी, नाइन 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 सिक्स। और आगे हम लोग क्या बैठा देंगे जी, डेसिमल, आगे बैठा देंगे डेसिमल, प्लस प्लस लॉग टेन का पावर वन है तो log m to the power n, log m का पावर एन, लॉग एम का पावर एन, एम के जगह पर है टेन और एन के जगह पर है वन, तो फॉर्मूला क्या होता है कि जो पावर होता है वह आगे मल्टीप्लीकेशन में आ जाता है और लॉग टेन का वैल्यू आपको पता है कितना होता है, वन। या जो भी मान है बउआ, या जो आप Log का टेबल देखते हैं, जो आपके बुक में Log-Table दिया रहता है, वह log to the base ten होता है। ध्यान दीजिएगा, मैथ से अलग होता है। मैथ में आपके जो टीचर बताते हैं वह log to the base e बताते हैं, जो नेचुरल लॉग होता है, ठीक है ना। और वहां पर वैल्यू से मतलब नहीं होता है, Log-Table से मतलब नहीं होता है, क्योंकि वह कैलकुलेशन होता है, इसलिए वहां पर वो चल जाता है। Log to the base a भी रहता है तो भी चल जाता है, log to the base e भी रहता है तब भी चल जाता है। लेकिन केमिस्ट्री में हमेशा आपको लॉग को कन्वर्ट करना है log to the base ten में, ठीक है। तो यहां पर बेस को पूछेगा कि बउआ यह जो Log-Table दिया रहता है हमारे बुक में, इसका बेस क्या होता है, तो बेस टेन होता है, log to the base ten होता है। आ जाइए, तो वन इंटू वन बराबर वन, आंसर कितना आ गया, one point nine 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 six, यह बउआ आ गया आंसर, ठीक है, क्लियर है। अब ध्यान दीजिएगा, अब कहिएगा कि सर चलिए देख लीजिए, ध्यान दीजिए, ई बउआ न 12th का है न 11th का है, ई नॉलेज का है, ई केमिस्ट्री का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है ना, जो मैथ वाले गुरुजी छोड़ देते हैं हम लोग के लिए, क्योंकि वहां पर टेबल देखने का कोई जरूरत नहीं पड़ता है। हाँ ध्यान दीजिए, इस सबके लिए इंपॉर्टेंट है, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ सबके लिए बउआ, गौर कीजिएगा, इसके, इसके वैल्यू में कोई दिक्कत नहीं है। अब आ जाइए, अब बउआ हम आपको जो है यहां पर और थोड़ा सा वैल्यू चेंज करेंगे। अब हम कहेंगे कि नहीं 9.9 नहीं देंगे बउआ, इसी वैल्यू में आपको मैं कन्वर्ट करता हूं, पॉइंट नाइन फाइव दे देंगे। ठीक है, ध्यान दीजिए, इसको मिटा दे रहे हैं, आप रिकॉर्डेड वीडियो फिर से देख लीजिएगा। ध्यान दीजिएगा, लॉग 99.95, अगर आपसे हम n का मान पूछें तो बउआ n का मान आप कितना चिल्लाइएगा, तो दशमलव को जो है अनदेखा कर देना है, दशमलव अनदेखा कर देना है बउआ। तो n का मान कितना जी, n का मान बोलो, n का मान कितना, जल्दी कमेंट करो जी, n का मान कितना, दशमलव जो है अनदेखा करो 9995। ठीक है, इसमें कोई बड़ा चीज नहीं है। अब बताइए क्या n का मान इतना टेबल में रहता है? नहीं रहता है। टेबल में हमें कहां तक रखना है, तो निन्यानवे तक मैक्सिमम। अब निन्यानवे तक रखने के लिए बहु दशमलव को कहां ले जाना पड़ेगा, तो दशमलव को इजा लेना पड़ेगा है बीच में, यानी लॉग का मान कितना 9.9 करना पड़ेगा। ठीक है, लॉग का मान कितना करना पड़ेगा बउआ, 9.9 करना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा। तो अब हम जो है वही काम करेंगे बउआ, लॉग सब कुछ वही जी, दशमलव को एक डिजिट इधर लाए, लॉग 9.9, आ उसके बाद क्या बच गया, तो 95 बच गया। अब ध्यान दीजिएगा, लॉग 9.995, ध्यान दीजिएगा आप। अब जो है यहां से समझिए, दशमलव जब एक डिजिट किधर लाए हैं, लेफ्ट साइड, तो जब दशमलव को लेफ्ट साइड उछालेंगे या राइट साइड उछालेंगे, उसको जो है टेन का पावर, टेन का पावर से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। और टेन का पावर कितना चढ़ाएंगे, तो ध्यान दीजिए जितना डिजिट दशमलव को उछालेंगे, तो यहां दशमलव कै बार उछाले जी, एक बार ना, दशमलव को कै बार उछालेंगे, तो एक बार उछालेंगे तो बस जो है अपना जगह पर हो जाएगा। तो आ जाइए, एक बार उछाले तो टेन का पावर कितना, वन। अब यहां पर साइन देना है प्लस की माइनस, तो गौर कीजिए जब लेफ्ट साइड आएगा तो पॉजिटिव और राइट साइड होगा तो निगेटिव। याद उसी तरीके से रखना है कि रोड पर लेफ्ट साइड चलना लाइफ के लिए पॉजिटिव है और रोड पर राइट साइड चलना लाइफ के लिए निगेटिव है। तो ध्यान दीजिए यह चीज हो गया। अब जो है इसको ब्रैकेट में आपको रख लेना है, ठीक है ना, ब्रैकेट में आ जाइए। अब इसको आप लिख दो जी, लॉग m into N के फॉर्म पर लिख दें जी, m into N के फॉर्म पर लिख दें। आ जाइए, तो लॉग कितना, तो लॉग 9.995 प्लस, ये तो चीज एकदम आप लोग जान गए हैं, लॉग टेन का पावर वन, आ जाइए, इसका तो वैल्यू वन हो जाएगा जी, क्लियर है ना, one log ten equals to one. इसका मामला फंसा। तो अब देखिए इसको आपको जो है दशमलव हटा के जो दो गो डिजिट होगा, दशमलव के अगल और बगल में जो दो गो डिजिट होगा हुआ वही आपका एन का मान देता है। ए बउआ देखो कॉन्सेप्ट समझो जी, दशमलव जहां रहेगा दशमलव को हटा दो आ ओकरा अगल बगल, ठीक है ना, दशमलव को हटा दो आ दशमलव के अगल वाला अंक आ बगल वाला अंक, अगल वाला डिजिट आ बगल वाला डिजिट को मिला दो, दशमलव हटा दो आ अगल बगल को सटा दो, तो क्या आ जाएगा, निन्यानवे आ जाएगा, निन्यानवे। आ अब बताओ कि अब जब एन का मान निन्यानवे आ गया तो निन्यानवे के बाद क्या है, नौ, निन्यानवे के बाद क्या है, नौ। तो निन्यानवे के सामने क्या देखेंगे, नौ, नौ के सामने वाला खाना देखेंगे, निन्यानवे के सामने क्या आ गया, नाइन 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 सिक्स। क्या आ गया बउआ, नाइन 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 सिक्स। तो यहां पर निन्यानवे के सामने नौ देखे और इसका वैल्यू लिख दिए, कितना वैल्यू लिख दिए जी, तो इसका वैल्यू लिख दिए nine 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 six, nine six, ठीक है। अब अब और क्या बच गया, निन्यानवे के सामने नौ का तो वैल्यू लिख दिए, तो यह नौ जो बचा जस्ट एन के मान के बाद, एन का मान कितना हो गया, है दोनों, है दोनों, दशमलव के हटा के है दोनों, एन का मान कौन, तो दशमलव के हटा के ओकर अगल आ बगल वाला दोनों को सटा देना है। तो एन के मान के सामने, एन के मान के जस्ट बाद जो वैल्यू होता है उसको डिफरेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डिफरेंस। तो निन्यानवे के सामने डिफरेंस कितना, नौ, आ मीन डिफरेंस कितना, पांच। मीन डिफरेंस बउआ पांच। तो देखिए नौ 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 छह, निन्यानवे के सामने डिफरेंस हो गया, यह कहलाएगा डिफरेंस, यह हो गया एन का मान, ये हो गया बउआ एन का मान, आ यह क्या कहलाएगा, ई कहलाएगा डिफरेंस, आ यह क्या कहलाएगा, यह कहलाएगा मीन डिफरेंस। ई डायरेक्टर आ ई मैनेजिंग डायरेक्टर, ठीक ना, ई डिफरेंस आ ई मीन डिफरेंस, ठीक है ना। तो पहले डायरेक्टर आ तब मैनेजिंग डायरेक्टर, ठीक ना। तो ध्यान दीजिएगा, तो एन का मान निन्यानवे, निन्यानवे के सामने डिफरेंस देखना है, नौ के सामने वाला वैल्यू, नौ के सामने वाला वैल्यू बउआ नाइन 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 सिक्स आ प्लस नाइन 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 सिक्स लिखिएगा तो दशमलव अपने से लगा देना है ना बउआ, जो वैल्यू होता है वैल्यू को लिख करके आ दशमलव अपने से सटा देना है। आप प्लस, अब ध्यान दीजिएगा, प्लस कितना, तो गौर कीजिए, मीन डिफरेंस में निन्यानवे के सामने पांच, तो बउआ वैल्यू हम नहीं लिखे हैं, वो पहले का वैल्यू लिखना है, लिखा हुआ है। मीन डिफरेंस में निन्यानवे के सामने पांच, तो पांच का वैल्यू होता है बउआ दो, पांच का वैल्यू होता है निन्यानवे के सामने मीन डिफरेंस में दो। ध्यान दीजिएगा, डायरेक्ट वही फाइव वाला लिख दे रहे हैं, पांच का वैल्यू जो होता है टू। अब ध्यान दीजिएगा, अब इस टू को कैसे ऐड करना है आगे ना बउआ, मीन डिफरेंस है, बहुत छोटा वैल्यू है, बहुत छोटा, तो इसको यूनिट प्लेस पर रखते हैं, यूनिट प्लेस पर टू यहां पर ऐड कर देंगे, ठीक है ना, टू यहां पर ऐड कर दीजिए, ठीक है। अब इसका वैल्यू कितना आ गया, तो zero point nine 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 eight आ गया, ठीक है, नाइन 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 एट। यहां पर इसका वैल्यू कितना है बउआ, वन, इसका वैल्यू कितना है वन, तो चलिए इसका वैल्यू है बउआ वन, तो टोटल वैल्यू कितना आ गया, वन में इतना को जोड़ देंगे one point nine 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 eight, कितना आ गया आंसर, one point nine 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 eight, इतना आंसर आ गया। किसका, लॉग nine nine point nine five का। तो इसको जो है अपने हिसाब से हम लोग को तोड़ना पड़ता है। ध्यान दीजिएगा, कॉन्सेप्ट आप समझ गए ना, यही मेन पढ़ना है बउआ, कौन डिफरेंस, कौन एन का मान, कौन मीन डिफरेंस, कौन एन का मान, कौन डिफरेंस, कौन मीन डिफरेंस, ठीक है। आ टेबल का कमाल है, आप बस है तीन गो फॉर्मूला याद रखिएगा ना, तब बउआ यह चीज जो है आपको याद रहेगा। आई लॉग का जो बउआ यह टेबल है, यह लॉग का टेबल टू the base ten है। लॉग का टेबल जो है केमिस्ट्री में कितना, टू the base ten. Clear है ना जी, इसको मिटा देना अब, ये समझ गए ना आप लोग। निन्यानवे के सामने डिफरेंस नौ, नौ देखना है या मीन डिफरेंस पांच देखना है। तो निन्यानवे के सामने डिफरेंस में नौ का, नौ के सामने वाला वैल्यू देखिएगा तो यह है नाइन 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 सिक्स, आ दशमलव अपने से आगे बैठा देना है। आ मीन डिफरेंस में कभी किसी भी चीज का मीन डिफरेंस में आपको वैल्यू रखना होगा, तो आगे से नहीं बउआ, किस किधर से, पीछे से।
क्योंकि हई है रुपया आ ई ई होता है पैसा। डिफरेंस हो गया रुपया आ ई सब क्या जी पैसा, तो पैसा को पीछे ना जोड़ते हैं, तो पीछे से जोड़ना है। दो डिजिट रहेगा तो दो डिजिट लिख देंगे, तीन डिजिट रहेगा तीन डिजिट नहीं रहता है, या तो वन डिजिट या टू डिजिट, पीछे से रख के जोड़ देना है। ठीक है, क्लियर है। अब आ जाइए, तो आप लोग को जो है बउआ कुछ हम होमवर्क दे रहे हैं और आप उसका सॉल्यूशन करके हमको व्हाट्सएप कर दीजिएगा, देखते हैं कुछ समझे हैं कि नहीं। और जो कुछ चीजें होंगी कल बउआ, कल इसी समय पर क्लियर होगा, ध्यान दीजिएगा। लॉग का टेबल अभी हम लोग देख रहे हैं, एंटी लॉग का भी टेबल देखेंगे, ध्यान दीजिए, गौर कीजिए। होमवर्क में वैल्यू निकालना है, वैल्यू किसका, तो log one two three point five A number, B number log twelve point six, C number log three point six five, D number log zero point zero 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 eight six. आपको सेट करना है, कैसे आप सेट कीजिएगा एन के मान पर, दशमलव को आगे पीछे करके, ठीक है ना। Log zero point nine two nine two eight I into ten का पावर माइनस थ्री, लॉग चार सौ बीस, इसका वैल्यू निकालना है। कोई कहेगा कि लॉग पाँच सौ का वैल्यू निकालिए, आपसे कहेगा कि लॉग जीरो पॉइंट फाइव का वैल्यू बताइए, तो वन नहीं, वन के आधा का वैल्यू बताइए, लॉग जीरो पॉइंट फाइव का वैल्यू बताइए, लॉग थ्री बाई टू का वैल्यू बताइए। ठीक है, यह जो है आप पूरा जो है कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि एक ही दिन में ज़्यादा दिमाग आप लोग जहां तक समझे हैं वहां तक पहले कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद फिर हम लोग मिलते हैं कल पुनः इसी समय पर। ठीक है, अब बाकी जो मेन बैच का टाइम है बउआ, वो सारा जो है टाइम है, उसमें जो है कोई टेंशन नहीं लेना है। आज के लिए आप सभी लोगों को good night, good night all of you, bye bye.